Hello friends, welcome to study news. इस वीडियो में हम Nobel Prize 2020 के बारे में जानेंगे। 2020 में जिन भी साइंटिस्ट को Nobel Prize प्रदान किए गए हैं, उनके बारे में बात करेंगे और Nobel Prize ke bare me बात करेंगे। So let's start. So first of all ये जानते हैं कि ये Nobel Prize किस लिए दिया जाता है। तो ये Nobel Prize Alfred Bernhard Nobel के नाम पर दिया जाता है। ये एक स्वीडिश engineer और inventor थे। इन्होंने डायनामाइट की खोज की थी और 1901 में इन्हीं के नाम से विश्व प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार की स्थापना की गई। नोबेल के डेथ के बाद ही Nobel Prize देने की संस्था का स्थापना किया गया। ये उनके संपत्ति का कुछ हिस्सा होता है जो पुरस्कार के रूप में दी जाती है। नोबेल पुरस्कार कुल छः क्षेत्रों में दिया जाता है, जिसमें भौतिकी, रसायन, Physiology और medicine में, केमिकल, World Peace और इकोनॉमिक्स में प्रदान किए जाते हैं। इन क्षेत्रों में जो वैज्ञानिक सर्वोत्तम कार्य करते हैं उन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। प्राइज़ के रूप में एक सर्टिफिकेट के साथ 10 लाख डॉलर की राशि प्रदान की जाती है। इस प्राइज़ में जो शांति के लिए दिया जाने वाला नोबेल पुरस्कार है वो नॉर्वे देश की राजधानी ओस्लो में दी जाती है और बाकी सभी पुरस्कार स्वीडन देश के राजधानी स्टॉकहोम में प्रदान किए जाते हैं। इसमें किसी एक क्षेत्र से एक साल में अधिकतम तीन लोगों को ही पुरस्कार दिया जा सकता है। इनमें से प्रत्येक विजेता को एक स्वर्ण पदक, डिप्लोमा और निश्चित धनराशि दी जाती है। हर साल इनाम राशि नोबेल फाउंडेशन की इनकम पर निर्भर करती है। अब बात करते हैं 2020 के Nobel Prize विजेताओं के बारे में। अब साहित्य के 2020 में नोबेल पुरस्कार के विजेता Louise Gluck हैं। ये एक अमेरिकी कवि हैं। इन्हें ये पुरस्कार उनकी बेमिसाल काव्यात्मक आवाज़ के लिए दिया गया है, जो कि खूबसूरती के साथ व्यक्तिगत अस्तित्व को सार्वभौमिक बनाता है। Louise Gluck की बात की जाए तो 1968 में उन्होंने Firstborn के साथ अपनी शुरुआत की थी और जल्द ही अमेरिकी समकालीन साहित्य में सबसे प्राचीन कवियों में से एक के रूप में प्रसिद्ध हो गई। अब दूसरा प्राइज़ है Physics के लिए दिया जाने वाला Nobel Prize. इस क्षेत्र में तीन वैज्ञानिकों को Nobel Prize प्रदान किया गया है, जिसमें Roger Penrose, रेनहार्ड जेंजेल और एंड्रिया गैज हैं। Roger Penrose ने पता लगाया है कि Black होल के निर्माण को सापेक्षता के सिद्धांत पर समझा जा सकता है। यह सिद्धांत Albert Einstein ने दिया था, जिसके लिए Roger को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये यूनाइटेड किंगडम के वैज्ञानिक हैं। इसमें जो दूसरे वैज्ञानिक हैं रेनहार्ड जेंजेल, ये जर्मन वैज्ञानिक हैं। इन्हें ये पुरस्कार आकाश गंगा के केंद्र में एक सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए प्रदान किया गया है। और तीसरी हैं एंड्रिया एम गेज, ये एक अमेरिकी खगोल शास्त्री हैं और कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय लॉस एंजलिस में भौतिकी और खगोल विज्ञान के विभाग की प्रोफेसर हैं। इनका शोध भी मिल्की वे में आकाश गंगा के केंद्र पर केंद्रित है। अब बात करते हैं Physiology और medicine के क्षेत्र में दिए गए पुरस्कार के बारे में। इस क्षेत्र में भी तीन वैज्ञानिकों को Nobel Prize प्रदान किया गया है, जिसमें जिसमें दो वैज्ञानिक यूएसए के हैं जो चार्ल्स एम राइस और हार्वे जे अल्टर हैं, और एक वैज्ञानिक यूनाइटेड किंगडम के हैं जिनका नाम है माइकल हॉकटन। इन तीनों ही वैज्ञानिकों को हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। केमिस्ट्री के क्षेत्र में दो वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिसमें एक फ्रांस की वैज्ञानिक है जिनका नाम है इमैनुअल मैरी कारपेंटर, और जो दूसरी वैज्ञानिक हैं वो यूएसए की हैं जिनका नाम है जेनिफर डुडना। इन दोनों ही वैज्ञानिकों को जीनोम एडिटिंग के लिए एक विधि के विकास के लिए प्रदान किया गया है। अगला Nobel Prize है जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, peace prize. इस क्षेत्र के लिए नॉर्वे नोबेल समिति ने विश्व खाद्य कार्यक्रम को 2020 के लिए नोबेल शांति पुरस्कार देने का फैसला किया है। विश्व खाद्य कार्यक्रम दुनिया का सबसे बड़ा मानवीय संगठन है जो भूख को संबोधित करता है और खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देता है। 2019 में डब्ल्यूएफपी ने 88 देशों में करीब 100 मिलियन लोगों को सहायता प्रदान की जो तीव्र खाद्य असुरक्षा और भूख के शिकार थे। और इकोनॉमिक्स के लिए दो वैज्ञानिकों को Nobel Prize से सम्मानित किया गया है। इसमें दोनों ही वैज्ञानिक यूएसए से रिलेटेड हैं, जिनमें Paul R. Milgrom हैं और Robert B. Wilson हैं। इन दोनों ही वैज्ञानिकों को ऑक्शन फॉर्मेट्स मतलब नीलामी सिद्धांत के लिए और नए नीलामी प्रारूपों के आविष्कारों में सुधार के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
तो यहाँ पर आपको Nobel Prize ke bare me क्यों प्रदान किया जाता है और 2020 में किन किन वैज्ञानिकों को किस किस क्षेत्र में Nobel Prize से सम्मानित किया गया है, जानकारी प्राप्त हुई होगी। So thanks for watching this video. God bless you all.